जय श्री राम, जय हनुमान। आज की बालकांड कथा कुछ इस प्रकार है। को कह ऐ भूपति पहचाने, मुनि समेत सादर सन्माने। सखी परंतु पनुराउ न तजही, विधि बस हटि अबिबेकहि भजही। किसी ने कहा, राजा ने इन्हें पहचान लिया है और मुनि के सहित इनका आदर पूर्वक सम्मान किया है, परंतु हे सखी, राजा अपना प्रण नहीं छोड़ता। वह होनहार के वशीभूत होकर हठ पूर्वक अविवेक का ही आश्रय लिए हुए हैं। को कह जो भले अह विधाता, सब कहीं सुनय उचित फल दाता। तो जान कहीं मिलहि बरुएहु, नाहि ने आल इहाँ संदेहु। कोई कहती हैं, यदि विधाता भले हैं और सुना जाता है कि वे सबको उचित फल देते हैं, तो जानकी जी को यही वर मिलेगा। हे सखी, इसमें संदेह नहीं है। जो विधि बस अस बने संजोगु, तो कृत कृत्य हो सब लोगु। सखी हमरे आरती अति ताते, कबहुक ए आवही यही नाते। जो दैव योग से ऐसा संयोग बन जाए तो हम सब लोग कृतार्थ हो जाएं। हे सखी, मेरे तो इसी से इतनी अधिक आतुरता हो रही है कि इसी नाते कभी ये यहाँ आवेंगे। नाही तो हम कहूँ सुना हो सखी, इह कर दर्शन दूर। यह संघट तब होई जब पुण्य पुराकृत भूरी। नहीं तो विवाह ना हुआ तो हे सखी सुनो, हमको इनके दर्शन दुर्लभ हैं। यह संयोग तभी हो सकता है जब हमारे पूर्वजों के पुण्य बहुत हैं। बोली अपर कहूँ सखिनी का, एह बिहा अति हित सब ही का। को कह शंकर चाप कठोरा, ऐ श्यामल मृदुगात किशोरा। दूसरी ने कहा कि हे सखी, तुमने बहुत अच्छा कहा, इस विवाह से सभी का परमहित है। किसी ने कहा शंकर जी का धनुष कठोर है और ये सांवले राजकुमार कोमल शरीर के बालक हैं। सबु असमंजस अहां सयानी, यह सुन अपर कहई मृदुबानी। सखी के को को अस कहीं, बड़े प्रभाव देखत लघु आही।
जिनके भय से हे सयानी, सब असमंजस्य ही है। यह सुनकर दूसरी सखी कोमल वाणी से कहने लगी कि हे सखी, इनके संबंध में कोई कोई ऐसा कहते हैं कि ये देखने में तो छोटे हैं, पर इनका प्रभाव बहुत ही बड़ा है। पर से जासु पद पंकज धूरी, तरी अहल्या कृत अद भूरी। सो की रहे बिनु शिव धनु तोरे, यह प्रतीत परिहरहि न भोरे। जिनके चरण कमलों की धूल का स्पर्श पाकर अहल्या तर गई, जिसने बड़ा भारी पाप किया था, वे क्या शिव जी का धनुष बिना तोड़े रहेंगे? इस विश्वास को भूल कर भी नहीं छोड़ना चाहिए। जहि बिरंच रच शिव सवारी, तहि श्यामल बरु रचऊ बिचारी। तासु बचन सुन सब हर सानी, ऐसे हो कहाँ मृदुबानी। जिस ब्रह्मा ने सीता को सवार कर रचा है, उसी ने विचार कर सांवला वर भी रच रखा है। उसके ये वचन सुनकर सब हर्षित हुई और कोमल वाणी से कहने लगी कि ऐसा ही हो। हिय हर सही बर सही सुमन, सुमुख सुलोचन ब्रन। जाहि जहाँ जहाँ बंधु दो, तहाँ तहाँ परमानंद। सुंदर मुख और सुंदर नेत्रों वाली स्त्रियाँ समूह की समूह हृदय में हर्षित होकर फूल बरसा रही हैं। जहाँ जहाँ दोनों भाई जाते हैं, वहाँ वहाँ परम आनंद छा जाता है। पुर पूरब दिस गे दो भाई, जहाँ धन मुख हित भूमि बनाई। अति विस्तार चारु गज ढारी, विमल बेदिका रुचिर सवारी। जय श्री राम, जय हनुमान। आज की बालकांड कथा में बस इतना ही। हर हर महादेव।